हेलो गाइज, वल्कम तो माइ यूट्यूब चानल गार्डन गाइड, प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माइ चानल और पुछ दबल आइकन तो गेट नॉटिफिकेश्टों आज हम बात करेंगे दूसरे मेडिसनल प्लांट करी पत्ते की, इसे लगाने से लेकर इसक प्लांट में लगाएं, तो अच्छा होगा, इसके लिए गार्डन स्वाइल हाफ पार्ट, वर्मी कंपोस्ट वन फोर्ट पार्ट और सेंट वन फोर्ट पार्ट लेकर पॉट तयार करें, इसे भी से भी लगा सकते हैं, लेकिन कटिंग से लगाना ज़ादा अच्छा होता ह ये गर्मियों में ज़ादा ग्रो करता है, अगर सनलाइट की बात करें, तो इसे 5-6 घंटे की धुक्या आवशक्ता होती है, पानी पार्ट में लगा होने के कारण दिन में एक बार जरूर देना चाहिए, आईए बात करते हैं इसके फायदों की, इसमें वो कौन से गुन है जिन से हमें फायदा होगा, तो इसमें हैं विटामिन A, विटामिन B, विटामिन C, विटामिन E, कौपर, मिनरल, केलशियम, फासफोरस, फाइबर, कार्वोहाइडरेट्स, मैगनीशियम, आईरन और अमीनो एसिड, इसकी 5-7 पत्तियां सुभे खाने या इसके पत्तों को उ लॉक्सिन पधार्द बाहर निकलते हैं और हाजमा होता है, 10-15 दिन में फायदा दिखाई देगा, इससे वजन भी कम होता है, इसकीन प्राब्लम्स में भी फायदे मन्द है, इनकी पत्तियों को पीस कर तिम्पल वे एकने वाले स्थान पर लगाने वे सुखने पर ठंडे पानी से मुझ धोले, इसकीन में निकार आएगा, यदि आप कोई इसकीन पर सन बर्ण या रेशेज हैं, तो आप करीपत्तों को दूद में उबालकर बर्ण इसकीन वे रेशेज पर लगा सकते हैं, आराम मिलेगा, अगर आप बालों के गिरने वे रूखिक पन से परेशान हैं, तो करीपत्त को पेस्ट बना लें, और दही में मिलाकर बालों में लगाएं, एक घंटे बाद शेंपू कर लें, इसे महीने में चार-पांच बार करें, आपको फायदा होगा, शुगर वाले लोग इसे अपने खाने में किसी ना किसी रूप में शामिल करें, शुगर क किया जा सकता है, ये लिवर को ठीक रखता है, और खून बढ़ाता है, जो लोग कम्ट्यूटर वे लैप्टॉप पर काम करते हैं, वो लोग इसका नियमित प्रियोग करें, आई साइट ठीक रहेगी, जो पोधे हमारे आसपास और हमारे घरों में होते हैं, अगर इनकी medicinal qualities क को हम जान जाएं, तो हम इनका फायदा आराम से उठा सकते हैं, तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूले, शुक्रिया